रहा करते थे और कैसे वो आगे आए तो उन्होंने आके हमें बोला बकार जो निससे तो ऐसे बहुत सारे प्लेर हमारे पास आया करते थे और वो पूछा करते थे क्योंकि हम खुद पलेर हैं तो बहुत सारी चीजें उसके बाद हुआ उसे प्लेड़क जारे णिससे बांगे करते दो अंप प्लेडर ढदितने क सकता हैं अधितने कार्वे निससे लुद पलेड़का प्लेड़का पास्त। थोचे हो जिस्ट Selसे करना गमदी को बंच्टम में जिल्ज के पाटा zaman analysis तरी के देख है जर हो जमें हो जल्ज कि आपटान हुआ हो जिल्ज करना गमदादों करना दो जल्स कर्मा का कर दो it is, it is our honour to have Dr. FNG, Rockstar FNG, Guruji on stage. dance come on come on let's dance together come on everybody we dance तो प्रिस कॉंफरेंस चुरोंड से पहले तो प्लीज एक बार उस सिगनेचर स्टेप जुरूर करके दिखा दें जी जी सबसे पहले आप सब का बहुत-बहुत स्वागत जो भी सब लोग यहां पधारे हैं बहुत-बहुत स्वागत और हमें लगता है वो सिगनेजर स्टेप थोड़ी देर में कर लेते हैं पहले कोई और बात अगर करना चाहें या जो भी आपका प्रोग्राम है उसको कर लेते हैं ना थे स्टेज इस ओपन फोर मीडिया, यू के लिए सवाल येस मीडिया, प्लीज गोएड प्लीज ये अफ्लेक सब्सक्राइब अब यहां पर अब यहां पर अब यहां इस ओपन पोर प्रेस सर आपकी पहली फिल्म जो आई थी MSG, सेकेंड आई थी MSG 2, सर ये MSG 3 के बदले आपने लाइन हार्ट के उट रखा जो पहली फिल्म थी, मसेंजर, दा मसेंजर और दूसरी फिल्म थी, वो आपने बोला ही है कि MSG का जो सेकेंड फिल्म था लेकिन ये जो थर्ड फिल्म है, ये फरस्ट टाइम है कि हम गुरू के किरदार में नहीं है, एक जो किरदार था राजपुत योधा, उसके किरदार में है, तो ये फरस्ट टाइम है कि हमें एक किरदार निभा रहे हैं, ना कि एक एज़ी गुरू आ रहे हैं से 30 डिफ्रेंट रोल्स आपने निभाया है पिछर में यह अपने कैसे कर पाया सर्थ हम हमेशा कहा करते हैं कि हम एक इनसान है लेकिन वो ओम हरी अल्ला की जब किरपा होती है तो इनसानों से ऐसे काम ले लेता है तो यही हमारे पाठ जवाब है और ऐसा कोई तरीका ही नहीं है जिसे हम यह सबी साथिया यहां बैठे हैं हमारे फाइट मासर आवास अली जी हैं जितने भी अडीटर साब हहीं वो बच्चे भी हैं जो हमारे साथ आप फाइट किया करते थे तो हम एक साथ तो कैसे हो जाता था सब लोग हम बैठे-बैठे खड़े-खड़े डिजाइन बना लेते थे कोई हमारे पास स्टोरी बोर्ड नहीं था वहीं स्टोरी बोर्ड बनता था डंडे से ही क्यों ना ऐसे ना कर लें असल तो बातों सी होता तो यह सब हम तो यह ही मानके चलते हैं कि शायद इश्वर की किरपा के बिना ऐसा संबब नहीं हो सकता है इसे नेच्रल पावर कर सकते हैं उसकी शक्ति है इसमें कोई दो राए नहीं यह तो आपने अभी जैसे देखा होगा बहुत सारे ऐसे कारे आपने आपने देखे हैं कि हम A to Z कर लेते हैं, 32 national game, already हम खेले हैं, उनके कोच भी हैं और उनमें बहुत सारे बच्चे इंडिया के लिए medal आ रहे हैं, विजिंदर ने अभी-अभी मुक्यबाजी में पूरे देश का नाम रोशन किया, अभी राड को ली, आप उनकी वीडियो है हमारे पास, आप देख काम सोच भी नहीं सकता करना तो बहुत दूर की बात है, जब लिए आप नाम लिया है, जो क्रिकेटर और तो वो कभी आपका नाम लेते हैं, कभी दिखाई ने रिया सर्थ, ऐसा कि वो चाहिए ना लें, लेकिन आपको जल्दी ही हम उनकी वीडियो भी दिखाई हैं, जब गये थे और बताया करते थे कि मस्जिद में हम लोग रहा करते थे और कैसे वो आगे आए तो उन्होंने आके आपके आमे बोला बकार जूनिस से तो ऐसे बहुत सरे प्लेर हमारे पास आया करते थे और वो पूछा करते थे क्योंकि हम खुद बलेर हैं, तो बहुत सारी Firstly, I would request you to please take my question on a positive note, जी जी कोई बात निया बेटा, जो भी आप पूछेंगा, जैसा कि आपका नाम है Baba Ram Raheem इंसान, तो नाम सही काफी महांबच लगती आपकी, लेकिन फ्यूटर से बैक किकू शारदा का जो मामला हुआ था, तो वो कुछ इंसानियत के हसाब से ज़रा फि ट्वीट भी किया था, और आज भी आपके मादेम से कहना चाहते हैं कि उन्होंने स्वस्त अगर मिमक्री की होती तो कोई बात नहीं, लेकिन उन्होंने ये दिखाया कि हम शराब पी रहे हैं, हम नोट बांट रहे हैं, जिसकी वजा वो किसी ने नहीं उठाई चीज, कि उस इसी चीज का, जी, आपके फैशन स्टेटमेंट का कुछ बताईए हमें, फैशन हमें लगता है कि जब हमने MSG 1 जो मेसेंजर के रूम में आई थी, तभी से हमने शुरू किया था, उसके बाद बहुत सारे अक्टरों ने शुरू कर दिया है, पहनना, पहले लड़किया पहन निकालें, बहुत बारे हमारे इन साथियों ने देखा होगा, शुटिंग के दरिम्यानी, हमने कोई तलवार बनानी है, ये गदा बनानी है, ये चीज बनानी है, तो वही बैटे-बैटे, फट से बना दिया करते, तो ये सब भी उसी की किरपा है, जी, बाबा जी, यहाँ आपके स्ट्रेट में, मेरे नाब वसीम अक्तर है, मैं इंडियानी उसे हूँ, यहाँ पर जो आप मंच पर बैठे में, आपको देखके एक शेर याद आता है, जी, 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 खुदी को कर बुलंद इतना, कि खुदा खुद देरी तकदिर से पूछे, बता तेरी रजा क्य है, तो सब कुछ कर लिया है जीवन में, कुछ बाकी रहे गा है, जो करना चाहते हैं, अभी तो हमें लगता है शिरुवात है, हमारी जी, क्योंकि उस खुदा के ही बंदों को सुधारना है, और आप खुद भी जानते हैं कि कितने के सुदरे हैं, अभी थोड़े ही सुदरे है, जिसमें हिंदू, मुसलिम, सिक, हिसाई, पूरे देश से, अलग-लग धर्मों जात, वहां किसी को ऐसे नहीं मानते हैं, बस एक मानते हैं कि सब मालिक के बंदे हैं, बस बात कतम, कि उस मालिक ने सब को बनाया है, और हमारा सबसे बड़ा एम वो ही है, लोगों को ड्रग चुडवाते हैं, उनकी बैड हैपिट पे, वो खुद कंट्रॉल कैसे करें, उनको सिखाते हैं, और ये सिखाते हैं कि आप कभी भी नेगटिव ना सोचें, हमेशाँ पॉजिटिव रहें, और पॉजिटिव अनरजी आपके अंदर से आप प्राप्त कर सकते हैं, ये प्राप्त करें, जिसमें बाबा को अपना साथ देना चाहिए, और लोगों में सुधार लाना चाहिए? कुछ नहीं, जब वो कदम चले तो लोगों ने साथ-साथ कदम उठाए, आज बहुत सारी समस्य आये हैं, हम 125 मानवता बहलाई के कारे शुरू कर चुके हैं, जिसमें रिश्वत नहीं लेना, एक प्रहस्टाचार बहुत बड़ी बात हैं, हम उनसे फारम बरवाते हैं, रिश को गल्त हरकत नहीं करेंगे, लड़कियां लड़कों को उस तरह उकसाएंगे या ऐसा नहीं करेंगे, तो वो भी फारम हजारों लाखों की तादाद में वहां भरे जा रहे हैं, तो इस तरह समाज के में बहुत सारी बुरा हैं, जो आपने बोला, बिल्कुल सही है, इतना जादा समाज में बिगड़ा हुआ समाज है कि पूछिये मत, लोग ये सोचते हैं, राम राम सामने वाला पूछते हैं, बोल क्या चाहिए, यार, सलाम या राम राम नहीं बोल सकते, कहता है, मैंने सोचा कुछ लेना होगा, मतलब आगे से जवाब बहसा नहीं मिलता, तो ऐ जबकि हमारी सब्वेता गजब की है, चाहिए, किसी धर्म को ले लीजिए, वो वर्ड का नंबर वन था, वन है, और मालिक ने चाहिए, उसको वन ही रख के देखेंगे, इजाजत हो तो एक सवाल और मैं पूछ सकता हूँ, हाँ जी, हाँ जी, हाँ अक्सर जब शाम को टेल सब को एक कर सके, जी, जी, बिलकुल, बिलकुल, MSG2 में भी हमने एक डायलोग बोला था, फिर से आपकी नजर करते हैं, ना हिंदू बुरा है, ना ही सिक इसाई मुसलमान बुरा है, बुराई पे उतराए वो इनसान बुरा है, धरम मजब बुरे नहीं होते, बुराई जिस बाबाजी, I am Kumar Mohon here, can you put some light on this title, Lionheart, जी, जी, जो Lionheart है, अगर हिंदी में बोलें तो शेर दिल, कि वो एक ऐसा top agent है, इंडिया का secret agent, Lionheart, जो की पूरे देश के लिए लड़ता है, और खास करके बेहनों की इज़त के लिए और धरती मा की इज़त के लिए, तो ये फिल्म उसक कि वो बना कैसे, तो वो क्या था, एक युधा था, कैसे उसने शुरुआत की, कैसे उस समया से 300-400 साल पहले aliens आए, कैसे वो इस धरती में अपनी वंशिज को चलाना चाहते थे, और कैसे वो उनसे लड़ा, और उसमें बहुत सारी उसकी परिवारिक स्टोरी भी है, तो वो में जाते हैं, लॉइन हाट के तो वो शेर दिल होता है, और फिर से वापिस आते हैं, तो वो लॉइन हाट है, तो ये फिल्म बैक्राउंड में ज्यादा चलती है, और फिर इसका असल में हकीकती ये है, कि इसका second part पहले लिखा गया था, फरस्ट हमने बाद में लिखा, कि वो जरूरी था कि भाई, इसका आगिर, किसी ने बोला कि गुरुजी, ये लॉइन हाट बना कैसे हैं, क्योंकि वो बहुत हाई-टेक है, जो लॉइन हाट आपने देखा होगा, तलवार फैंकता है, पैंबना के यहाँ रख लेता है, पैंखो फैंकता है, तो तो बहुत जैसे बोल दिया गुरुजी यह इसका यह बना कहां से हमने का कल को बताएंगे तो एक गंटे में माहली की खिरपा से हमने वो स्टोरी बनाई जो आज आज आपके सामने और देर दिन में विद डायलोग स्क्रिप्ट हमने यह तियार करके शुटिंग शुरू कर दी ती ती त जैसे बाबबाजी आपके ड्रेसंस की बात करने जैसे मैं ने कहा भी काफी यूनिक ड्रेसंस है और हिरुजम की भी आप एक नही डेfinition लेके आ रहे हैं जैसा कि और अर एक्टर्स हैं आख्षे हो रितिक हो यह आप नोमली आपका बाडी जैसे जैसे आपका बाडी जैसे आप एड्मायर करते हैं हॉलीवड और बॉलीवड दोनों में हम तो हमेशा आपसे कहते रहें एक को ही हम मानके चलते हैं और वो है ओम हरी अलारा उसी को मानके चलते हैं और जैसे आपने जो सवाल किया हमने कभी किसी एक्टर को बुरा कहा ही नहीं हर कोई अपना-पना काम करता है हर कोई अपने-अपने काम में मस्त है जिसका काम आपको अच्छा लगता है वो अच्छा है जिसका अच्छा नहीं लगता विचारा वो कोई बार घर में चला जाता है तो हमारा ऐसा कोई आइकॉन कोई एक्टर ना तो इंडिया का या ना क्योंकि हमारा बच्पन से एम, ओम, हरी अला, राम था, कि उसी की भक्ति अबादत करना है, और यह अपने आप और हम करते जा रहे हैं, और जो आपने देखा था, मस्कूलर, अगर तेरा टन की बस खींच दें, तो वो मस्कूलर है, और अगर हम नहीं खींच पाई, तो हम, मस्कूलर नहीं है, यह हमें कुछ बात जची नहीं, क्योंकि वो तेरा टन की रियल में बुलेट प्रूफ थी, जो हमने गराश पे किंची हैं, क्योंकि किसी ने चैलेंज किया था, पूरे वर्ड में से लोग आई हुए थे, साइंटिस्ट, कि गुरुजी ब्रमचर है क्या होता है, यह जीरो होता है, तो हमने का, वो सामने बस कड़ी है, बुलेट प्रूफ, कहते हां जी, तो आप खींच के दिखाओ, तो वो 25 लोग लगे, गरास पे थी, वो हिली भी नहीं, हमने का, आब हम देखते हैं, तो हम कहीं से शुटिंग करके आ रहे थी, आपने पगड़ी देखी होगी, वो शुटिंग थी कहीं, तो हमने ऐसे बांध के चाती पे एक पट्टी लगा के, पिल्लो मोटा, और रसा बांध के तो उसको खींचा, और वो मालिकी किरपा से 14 मिटर चलेगी, लगबग 13 टन की बस, तो यह मस्कूलर से पावर नहीं आती, हमें लगता है, पावर इश्वर की शक्ती से, और आदमी का कमाया हुआ सरीर, हम पूरा-पूरा दिन फावडा चलाते थे, जब हम agriculture करते थे, हलांकि बहुत बड़ा घराना था, पर लगातार, हमने जिम बहुत कम किया है, यह आपने जो शोड देखे बच्चों को सिखाने के लिए, बहुत हम ऐसा करते थे, लेकिन अधरवाइस हमने practically काम धंदा बहुत ज़्यादा किया, जब बिजय तस्वीर, जी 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 बिल्कुल, जैसे ही आप इन साथियों से भी पूछ सकते हैं, जो हमारे साथ काम करते हैं, तब हमें फुरसत मिलती थी, हम भागे जाते हैं, मालो दो गंटे हमारा शौट नहीं है, तो हम इनको केते हम अभी आए, और हम जाके वाँ मुजिक बनवाते थे, पूरा सेट अप कंप्यूटर लगे हुए हैं, पूरा सब कुछ, और बताते थे कि नहीं, यह वाला नहीं, तो हंडर प्रसेंट ही हम उनको देते थे, और तभी उसकी किर्भा से संभव हो पाया, कि बहुत जल्दी यह मुजिक बना, फिल्म के साथ साथ, मुजिक भी बनता गया साथ, मैं सर जी, हलो, कुछ आइकल ट्रेक के वारे में कुछ बताएंगे सर, यह जो सौंग है, जो यो पी साथ हमारे साथ लगे हुए थे, हमें कठी करते थे, वो शॉट वगेरा लेना है, तो एक ढोल आपने देखा होगा, यह 21 फूट उन्चा है, और लगबग 30 फूट चौड़ा है, और यह जब बनाना था, तो एक ही इसके साइड में 10 फूट की परकार, यानि 20 फूट का नगाडा है, तो एक ही नगाडा था, और हम सुबा पांच बज गए, पहला शॉट लिए, वो दूसरे थी, यह लास्ट में शॉट लेना था, तो हमने का यह तो एक तो गंदा लग रहा है, चलो अपने एक और बनाते हैं, तो पूरे दिन में एक शॉट बना, फिर इसको उ कोड़ी थी, वो शैद्रियल में कुछ पता नि, क्यों नहीं आपाई, तो वो अपने आप में बच्चे डरके भागे थे, जो डांस कर रहे थे, फिर दुवारा से डांस कर वाया, तो ऐसे कई चीजें सॉंग में हुई हैं, जो एड़ दा स्पोर्ट ही हम लोगों ने सेट बने, तो संतो जी ये डियोपी साब यही कह रहे थी कि मैंने बहुत सारे सेट पे देखा है, बहुत सारे बड़े-बड़े कोरियोग्राफर से देखा है, आठ डिरेक्टर को देखा है, लेकिन ऐसे एक दिन में ऐसा कुछ बन जाए, ये पॉसिवल नहीं, हमने का यहा अपना कितित में शूट हुआ है, ये अगर दिन काउट करें और गंटे 298 गंटे 298 जो गंटे हैं, इस पे लगे हैं, क्योंकि बीच-बीच में हमें सर्शन करने जाना पड़ता था, ताइम पिल्ड उस तरह से नहीं, अगर काउट करें, तो 25 दिन जो मान के निकाले गए, कि 25 दिन में ये पूरी मूवी शूट हुई, ये बाबाजी, आजकल फिल्मेकिंग के बाद का जो सबसे बड़ा इंपॉर्टन रोल होता है, वो है फिल्म के पॉब्लिसिटी, फिल्म को प्रमोट करना, तो अक्सर ये देखा जाता है, कि चाए वो सल्मान खानों या शारु खानों अपनी फिल्मों को प्रमोट करने के लिए तेलुविजन रियालिटी शोज में जाते हैं, तो इस बार क्या ऐसा मोका रहेगा जाएंगे इस फिल्म को प्रमोट करने के लिए, या इंविटेशन आ चुके अल्रेड़ी, जी ऐसा कोई इंविटेशन आया होगा, तो हगेकित वालों को पता हो सकता है, क्योंकि जब भी वो कहते हैं, कहीं जाना है, पिछले ही जो MSG 1 में हम गए थे, पूरा इंडिया में गए थे, MSG 2 में थोड़ा कम गए, इस वार अभी हमने उनसे कोई ऐसी बात ने क्योंकि हम कल ही आये हैं, तो अभी पूछेंगे उन्हो जी, सर अभी कुछ समय के बाद आपको एक आवर्ड मिलने जा रहा है, तो क्या उस बारे में आपको बताएंगे? जी, आवर्ड के बारे में हमें वहां पे जाके की सज्जन ने यहां के मुंबई के, बताया था कि गुरु जी ऐसा आवर्ड है, तो हमने का हम मौनवता बलाई के जो कार्या कर रहे हैं, यह हकीकता आपने देखी है, यह शूटिंग नहीं है, यह रियल शॉट आपने जो द अब तक 30 बेटियां वो हो गई हैं, तो ऐसे कारे हमने बहुत सारे चला रखे हैं, और 91 से चलाए हुए हैं, बहुत सारे कारे हैं, तो वो सब जब उन्होंने देखा, तो वो कहले हैं, गुरु जी, वैसे आपके लिए बहुत जरूरी है कि आप इस वार्ड को लें, ताकि दुनिया तक वो बात जाए, तो हमने का फिर कोई हरज नहीं, अगर आप ये दुनिया तक बात पहुंचाएंगे, तो हमें बड़ी खुशी होगी, कि हमारे एक आपके यहां आने से अगर ये बात वहां जाती है, हम तो कब से इसलिए लिए लगे हुए हैं, कि समाज उस ब दुनिया में जाएंगे, लोग जागुरू कोंगे तो ये चीज़े हट जाएंगे, सर और सवाल है पेरा, आपके आप ऐसे कहते हैं कि आपने जो आपकी किसी की फरिमाईश होती है, आपके चाहने वाले कि आप पूरा कर देते हो, ऐसे कहते हैं, मेरा सवाल है, सर आप तक अपने हजार डरेसिज बनाए आपने आप पर, स़ई इसको कहां पर आप रखते हैं? जो भी ड्रेस हम बनाते हैं, हकीकत यह है, कि इन ड्रेसों को बाद में, जो लोग चाहवान होते हैं, उनको दे देते हैं, हम रखते ही नहीं, बहुत सारे लोग, बहुत सारा यूथ आता है, और उनको हम शर्त यह रखते हैं, इसके बदले में, आप इतने लोगों का इलाज क करवाएंगे बैंके में पैसा जमा करवाएंगे और वो लोग जाके खाता खुला हुआ श्यास्त्राम जी ग्रीनेस बैल फिर फोर्स विंग का तो वहां पैसा जमा करवाते हैं फिर उनके वो पैसे चेक के दुवारा जिसको जुरूर तो थी है उन तक रोजाना यहां अपते जीतिना जाहेंगे उनको अपने अंदाज में जी हमारा अंदाज है कि उन्होंने एक शुरुआत जो हमारे सारे धर्मों की है तब भी किये जब वो प्राइम मिनिस्टर बने थे और आज भी किये कि वो मां के चर्णों में जाके बैठे थे मां के चर्णों में स्वर्ग होत है ऐसा सबने बोला है कम पूरी दुनिया में यह चीज आती है कि हाँ चाहे आदमी कितना भी बड़ा क्यों ना बन जाए मां के लिए तो छोटा बच्चा ही होता है तो यह बड़ी चीज हमारी सभ्यता हमारी संस्किर्ती का बहुत उंचा नाम हुआ है बाकि जो कारे कर रहे ह है जो हमने सुना और जो हमने देखा है कि बहुत ही अच्छे लगे वो का रहे हैं जैसे सफाई माब्यान को उन्होंने अपनाया बेटियों वाले मुद्दे को उन्होंने उठाया तो और भी वो जो कारे कर रहे हैं लेकिन हतेली पे सरसों तो नहीं जमती पर उमीद जरूर है कि वो हर कौम के लिए हर देशवासी के लिए जुरूर अच्छा करेंगे बाबा जी नमस्ते सर मेरा नाम किशन है सर जैसे कि आपने वेमन एंपावर्मेंट की वीडियो हमने देखिए आपने वैश्य महिलाओ को भी आपने शादी कर आया आपको लगता है कि इसे बैंद करना चेकिए कि विश्व भर में से बैंद किया गया आपकी क्या राइयस पर हमने यहां तक धर्म को पढ़ा है हम अपने अकॉर्णिंग कहेंगे हम किसी और के अकॉर्णिंग निए क्योंकि हमने सभी धर्म को जैसे चारों वेद पड़े हैं गीता रमायन महांभारता तो इन पवित्र गरंतों को हमने पढ़ा उसी के साहँ पवित्र कुरान श्रीष, कुरान मज़ीद, इने पर हमने रिसर्च किया सभी धर्मों पे, तो उसमें हमें नहीं लगता कि पेगंबर साब ने कभी ये कहा होगा कि किसकी बेजती करो या किसी को पल में बेगर कर दो हमें लगा नहीं उनकी बानी पढ़के उनकी एक एक अलफाज पढ़के हमें लगा ही नहीं कि उन्होंने ऐसा कुछ किया होगा, बाकी इसके विचारक जानते हैं कि सही क्या है, गलत क्या है क्योंकि धर्म का मुद्दा है, लोग हमारी बात का तो वैसी जराजिसी बात को उठा लेते हैं, लेकिन ये हमारा नजरिया है कि उनका पहला रह्माने रहीम कि जो रह्मान है वो रह्मो करम करने वाला है ये उनका पहला अलफाज है तो जो रह्म कहता है वो कभी किसी पर जाती हो जाए ऐसा सोच नहीं सकते बाबा जी आपका इतना हेक्टिक स्केडूल होके भी आप इतने फ्रेश और एनेजेटिक कैसे लगते हैं, क्या राज है? यह बहुत सारी बच्चों का सवाल रहता था, वहां शुटिंग करते थे आपने बेटा जो कहा, बिल्कुल सही कहा, बहुत सारी लोगते सा मानते हैं नहीं थे, आपको इसी बात का जवाव देने से पहले बताएंगे, कि हम बेटी के साथ आ रहे थी मुझे में पिछली वार, तो हमारे साथ उनका बेटा बैठा हुआ था, तो वो एक एर होस्ते लड़का आया, कहता गुरुजी आपका बेटा है, हमने बेटी का बेटा है, कहता हो यह नहीं सकता, यार बेटी का बेटा है, कहता नहीं नहीं, मानते हैं नहीं है, वो चला गया, वहां बेटी पीछे ब मगें थी हैं तो यहां पूछरा हूं आगि जो ऐसे गुरुघ मेटिे थी हारुझा इनके रसाका से के भाई इबादत करना चाहिए कलमा अता करना चाहिए पद्धि एक गुर्मांतर मेटेसन करना चाहिए हमने शायद 5 साल की उमर से वो शुरू किया था और आते आते हम 15-15 गंटे भी करते रहे और उससे ऐसी अनर्जी आती है ऐसी ताकत आती है सामने क्या रहा है लोग आपको क्या बोलने है फर्क नहीं पड़ता हम सही मार्क पे जा रहे हैं तो चलती ही जाएंगे लोग कहने वा जी सर स्क्रीन में तो बड़े क्या कहते है कि गुस्टे से पेश आ रहे हो सभी को मारे हो अब रियालीटी में आपको गुस्टा आता है क्या जी बहुत ही अच्छा स्वाल आपने पूचा फिल्म में फिल्म का अंदाज निभाना पड़ता है रियल्टी में भी कभी कभार गुसा आता है और उसका कारण होता है कि हमें एक संत हैं एक फकीर हमें लगता है कि इसके आने वाले दिन बहुत ही खराब हो जाएंगे हम प् आता है सब्सक्राइब देखा है लेकिन उसके पीछे हमारा पर्सनल कुछ ऐसा होता हूं कि मेरे कपड़े घराब कर दिये यह मेरे यह कर दिया उसके लिए कभी हमने कभी सोचा इनी गुसा आना तो बहुत दूर की बात है हां यह चीज़ी जुरूर होती थी कि आपी है कि इस पूरी फिलम में एक तो हम यह बताना चाहते कि हमारी इंडिया का जो यूथ है नौजवान है उसने पूरी दुनिया का नाम रोशन कर चोड़ा है अगर बहार टेकनीक है तो हमारे यहां हाई टेकनीक है हमारे बच्चों के माइंड बहुत भी पावर्फुल है उनको मौका नहीं मिल पारा आपने लॉइन हार्ट में देखा वो जो स्टंट कर रहे हैं कि पैन से यह बन कैसे जाता है सीधा फरो या लाई के बुलिट हमने का हम कौन सा डॉक्टर है के तब हैं आपका शिशे तो हूँ आप गूरू है तो बताना पड़ेगा तो हमने सोचा इश्वर से प्रारतना की ख्याल आया कि लाई के बुलिट होता है तुसरे इडिया में बहुत जो माने जाती थियोरी वो बुलिट लाई के बुलिट बलड जाता है पहले वाले थियोरी सब फेल होगी और वो USA का टॉप डॉक्टर है तो कहने का मतलब कि यूथ हमारा इदर का धिमागी तोर पे या पावर के तोर पे किसी से कम नहीं है पर उनको सही मौका मिल जाए तो ऐसा है जी इस पे तो बड़े जुलम हो रहे हैं लेकिन हमने ये दिखाया है हमारा भारत सोने की चिडिया हुआ करता था एक ऐसे ऐसे योधा पैदा हुए है लोग जमीन जैदाद के लिए लड़ते थे और इसमें जो योधा है वो बहनों की इज्जत और धर्ती मा की इज जित लूटने की बजाए जित बचाने में लग जाए तो श्याद इस भारत में कभी कोई ऐसा जगड़ा हो इना और ऐसी चीजें नफरत फैले ही ना कि थर्ट फिलमारी है हाँ जी हाँ और रिसंदी आपको जारा सा फलके अवार्ड भी मिला और वहां पर सुना कुई आप पार्सला फिल्मिरस्टी के लिए कुछ करने वाले हैं तो हम सब लोगों बताई कि उतना फिल्मिरस्टी के वेलफेर के लिए कुछ आपके बड़े दनेंदा फिल्मिरस्टी के लिए और पूरे लाइफ के लिए बिल्कुल अंग हीन हो जाता है या बेरोजगार हो जाता है तो हम उसका पूरा साथ देंगे किसी को blood की जुरूरत है क्योंकि आ गए है अब इसमें फिल्मी जगत में तो इसमें अगर किसी को blood की जुरूरत पड़ती है तो free में उसे blood donation किया जाएगा मालिक ना करे ऐसा हो पर किसी के थैलिसीमिया के मरीज बच्चा है मंत्रा वो जो कलमा कह लें गुरू मंत्र कह लें वो उसके दुआरा हम टोटली नशा चुड़वा देते हैं तो ऐसा नशा चुड़वाने के लिए उन बच्चों को ले जाके हम उनका चुड़वाएंगे बस परिवार का एक मेंबर उनके साथ रहेगा उनका भी रहना पीना खाना सब फरी होता है तो ये सारे पहल हमारे दिमाग में हैं और आज आपके दुआरा बताना भी चारें कि ऐसा कोई भी मजबूर इंसान जो इस जगत से जुड़ा है और ऐसा कुछ उसके साथ हो गया है तो वो जुरूर मिले और हमारे लोगों उनसे मिले ताकि उनकी वो समस्या दूर कर पाएं बाबा जी एक सवाल सर्थ मेरा सवाल है कि बॉलिवूर के हर कोई स्चार चाहे वो शारो खानों सलमान खानों वो कपिल शर्मा के शो में जाता है क्या आप भी जाएगे फिल्म प्रमोट करने के लिए उनके शो में वो ही बात बेटा कि अगर उन्होंने ये टाइम लिया हुआ है हकेकत वालों ने तो जरूर जाएंगे और अगर उन्होंने नहीं लिया हुआ तो आपको बोला कि आप चौथा स्तंब हैं हमें लगते हैं इससे बड़ी मुश्यूरी और इससे बड़ी बात दुनिया तक और कैसे जाएगा आप भी तो स्टार हैं ये हकीकत है हम आपके कोई मक्हनबाजी नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम फकीर हैं मक्हनबाजी कोई और करता होगा हम संत हैं. तो हमें लगता है कि आप Ćप 4ा स्तंब ऐसे ही नहीं है. आप समाझ को वो बात पहुँचा दें जो सच-च होती है. तो हो इंनि grades कि समाज ना बदले. असक्त हैं आप 4 अस्तंब हैं. तो आपके सामने जब बात हो रही हैं, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है कि हम आप तक संदेश पहुंचा और आप दुनिया तक पहुंचाएंगे वाकि उनका अगर कोई ऐसा प्रोग्राम होगा तो हमें जाने में कोई इगो या ऐसा वो तो सवाली पैदा नहीं होता बाबाजी जैसे कि आपने मीडिया के बारे में बात किया तो दो दिन पहले तीन पत्रकारों को पीटा गया बद सलुकी की गई हमारे एंटेंटेंटमेंट के सभी वरिश पत्रकार ते तो क्या कहना चाहिए रिशी कपूर जी ने उन्हें बद सलुकी की रंदीर कपूर ने हमारे न्यूस 24 के पत्रकार को कमल सर को उन्होंने मारा औ दूसरे पत्रकार को एक सुमिस सर है जो एंटेटेंटमेंट के वरिश पत्रकार है इंडिया टीवी के उनको भी गिराया गया तो आप कैसे देखते हैं कि बॉलिवूड के अक्टर्स पत्रकारों से बतसलुकी की गई आप एक बाबा है आप हमेशा एक अच्छा ही मेसेज भे अगर उन्होंने ऐसे मारा पीटा है तो यह बहुत ही गलत बात है हर इंसान को अपनी बात कहने का हक है कोई किसी का गड़ा नहीं दुबोश सकता और दूसरी बात अगर कोई धक्का मुक्की में कोई गिर जाता है वो एक अलग चीज है उसको मारना हमारी नजर से नहीं है और तीसरी बात यह है कि आपस में जवाब लोग पूछ रहे हैं तो उसका जवाब दें अगर नहीं देना तो आप यह कह सकते है कि मैं नहीं दूगा लेकिन हाथा पाई करना हमारे नजरिये से बहुत ही गलत है आशर में ऐसा कर कोई कर देता है क्योंकि माँ 6 क्रोड लोग तो आगे से शैद वो ऐसा ना कर पाई 24 गंटे काफी है दो दो गंटे खाने वालों के लिए नमस्ते जी मेरा सवाल है आपको सब यहां सी बोड़ रहा हां जी हां जी हां जी हां जी आपका जो सच्छा डेरा जो यूपी कैसे पेंचा के बाद यूपी का उत्तर बारत कें रहे बर नावा जो अभी उसकी ओर साखाय बारत में बना सकेंगे जी सतरह से आप उस just जहां उसी एरि хотите में-प ब publik लोगों कि 끝ubwe या उस तरब में उसकी आपकी कुछ साखाय कोड़ रहें और दूसरा ये मेरा सवार ओल भी है कि आपके पास बहुत सेवक लोग है कि आप भविश्या में आगे कुछ उन लोग को राजकारान में सामाजी के लाने की इच्छा कर रहे हैं जैसे आपने पहली बात की तो हमारा मुख्या आश्रम जो हर्याना में राजस्तान पंजाब का बिलकुल वो बॉर्डर एरिया है दिल्ली का भी और जुपी में भी आश्रम है यहाँ पनवेल में आश्रम है 94 में यहाँ पे हम लोग आये थे 92,3 में हमने बहुत सा संगें की थी तो यहाँ भी एक आश्रम है तो पूरे देश में जगा जगा पे आश्रम है वी देशों में भी हैं लेकिन उसका में जो बात है वो यही है किसी से दान नहीं लेते अपने पैसों से जमीन घरी दी जाती है और वहीं के लोग अगर चाहते हैं कि आश्रम बनाओ तो बना देते हैं और वहीं के लोग संभालते हैं और वहां नशा चड़ाओ के इंदर और जो बुराइया चुडाना वो चीज़ें वहां पे लगातर चलती है तो यह लगातर हम कर रहे हैं और करते रहेंगे रही बात दूसरा आपका स्वाल कि क्या राजनिती में ये बच्पन से हमें हमने कभी सोचा भी नहीं था जी जी आपने कुछ ऐसा कि अपने आदमियों को उसमें बेगे रहे हैं आपके पास बहुत सेवक लोग हैं जी जी उनक बनाने की कोशिस में करना चाहेंगे जी वही बात हम किया रहे थे कि हम इसमें कोई ये चीज नहीं रखते हां जो 125 कार्या हम लोग कर रहे हैं पूरे लोग मिलके कर रहे हैं और लाखों लोगों ने वो फारम बरे हुए कि हां हम बलट डोनेट करेंगे हम सफाई महाब्यान मुंबई में किया था आपको याद होगा शैद यहां इस महानागर को 6 या 7 गंटे में पूरा साफ कर दिया था और हो सकते हैं फ्यूचर में भी यहां के लिए भी ऐसा और सोचा जाए तो वो लोग लगाता रहे हैं ये कार्या कर रहे हैं बलट डोनेट कर रहे हैं पेड प एक्टिंग पूरूफ करना चाहेंगे चुकि अभी तक आपने खाली MSG सीरीज की मूवीजी की हैं तो उसके बाहर भी क्या आप कोई और मूवीज करेंगे जैसे बॉल्योड की टिपिकल मसाला मूवीज हो लाइक दबंग और हम मसाला तो नहीं ज्यादा लगाएंगे और वो वाड़ा मसाला कभी भी नहीं जिससे समाज बिगडे हां बाकि सचाई वाड़ा मसाला नहीं वो हकीकत जो है वो हम करते रहेंगे काफी लोगों ने अप्रोच भी किया है अभी जैसे ये मूवी आई इससे पहले एक मूवी बनके त्यार हुई है वो है ओनलाइन वो बड़ी मूवी है जो तीन घंटे तक चली गई हमने बहुत जोर भी लगाया कि कम हो तो उसमें ये चीजे दिखाएगी कि पहले कैसे होता तो इस टाइब की मूवी हम करना पसंद करते हैं कि जिससे समाज में बदलाव आई हम कैसी एक्टिंग करेंगे कैसा नहीं वो त पसंद आती है तो हमारी की जो बात है एक्टिंग वो सही है और आपको अगर पसंद नहीं आती तो हमें लगता हम और सुधारेंगे ताकि आज के नौजवान और उसको अच्छे से देखें और आगे बढ़ जाएं बाकि अलग से कुछ वो मसाला मुसुला कभी सुचा नही मिजवरें इस तरहICIA है गुरुजी मेना आखरी सवाले अबसेद लेफिक में हूं थाज्या दीन सवliers कि अब अपने बेटे efforts की दो कब लाउंच करें हो और इसको बेटे को व्त को उसका साओ मिसा कवी इनट्रेस्ट नहीं रहा इस चीज मेंiral These ज्यादा तर वह जो कार्य क वह बहुत खेला है, किरिकेट का नैशनल प्ले रहा है, गन शुटिंग का नैशनल प्ले रहा है, लॉंटन इसका बेटा भी आगे खेल रहा है, वो 10 साल का है, तो ऐसा उसका कोई ख्याल आ गया तो उसको लॉंच कर देंगे, उसमें कोई डर नहीं, कि कोई कुछ करना देखते हैं, जो गन लेके कह रहे है, कि सरकाय की भी कदम ऐसा नहीं होता, तो वो बेटी ही है, और एक दूसरी बेटी है, जो हमारी बड़ी बेटी है, वो भी इसमें एजे हिरोईन, वो हमारी एजे सिस्ट्र हैं, तो ये इनको तो किया, अगर वो चाहेंगे, तो उनको भ ले आएंगे, जब वो उनकी इच्छा होगी, थैंक यू, थैंक यू सो मच, लेट प्लीज जॉइन अस फो लांच आउट साइड, और थैंक यू गूरू जी, आप सब का फिर से बहुत-बहुत स्वागत, बहुत-बहुत आश्रवाद, भगवान आप सब को ताकत दे, शक आए तो ले लिए किस्वार्या क्निधतろे से भीक्तों, जड मताती इच्टि वूरू झाल्या होगी, उुझ कि न लेक्का सादू आएप़ वरच्डे,न काा इंक्स जयाओ, भूरू का पर finesोंने अदानों, लेक्ष न इन आपक, संदूक़् पासे भीक्तों, आभ एक्ती ब